दोस्तों play store तो आप सभी लोगों के मोबाइल में देखने को आपको मिल जाता है। दोस्तों क्या आपको पता है जो आपके मोबाइल के अंदर play store है, आप play store में कुछ सेटिंग करके, जो खतरनाक सेटिंग है उसको करके अपने मोबाइल की हैंगिंग प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, आपका मोबाइल बहुत ज़्यादा hang karta होगा जब आप मोबाइल को यूज़ करते हैं, कोई एप्लीकेशन खोलते हैं तो बहुत देर में जो है आपको ओपन करते हैं दोस्तों। और दोस्तों जो आपका मोबाइल है जब आप उसमें गेम खेलते हैं वो भी अटक अटक के चलता होगा, बहुत सारी प्रॉब्लम रहती है दोस्तों, आपका मोबाइल स्लो चलता है, लैग करता है। और दोस्तों एक चीज़ और है, आपके मोबाइल की जो बैटरी है वो भी जल्दी डाउन जो है हो जाती है, क्योंकि वो भी जब आपके मोबाइल में लैगिंग प्रॉब्लम आएगी तो बैटरी भी ज़्यादा जो है कंज्यूम आपका मोबाइल करेगा। तो आप इन सभी प्रॉब्लम्स को केवल play store में चार खतरनाक Hidden Setting को करके दूर कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, यदि आप play store की चार खतरनाक Hidden Setting को अपने मोबाइल के अंदर कर लेते हैं तो आपकी ये सभी प्रॉब्लम जो है दूर हो जाएगी। अब दोस्तों कौन सी है ये चार हिडन खतरनाक सेटिंग जो कि आपके मोबाइल के play store में छुपी है, इसके लिए थोड़ा video को आप ध्यान से देखना, ध्यान से समझना। अब चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। अब दोस्तों आपने सभी ने एक चीज को नोट किया होगा जब आप अपने मोबाइल को चलाते हो, मान लीजिए कि दोस्तों आपको कोई एप्लीकेशन है वो आपने जो है डाउनलोड करी, और डाउनलोड करने के बाद आप क्या काम करते हो, उसको डिलीट जो है कर देते हो। जैसे कि दोस्तों ये एक एप्लीकेशन है, ये मैंने डाउनलोड कर रखी है और दोस्तों मैंने इसको यहाँ से अनइंस्टॉल जो है कर दिया है। अब दोस्तों आप लोग सोचते हो कि ये एप्लीकेशन तो आपके मोबाइल से डिलीट हो गई है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। आज तक हो सकता है आपने 400-500 एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया हो play store के अंदर से, लेकिन दोस्तों वो जितनी भी एप्लीकेशन है वो कहीं ना कहीं आपके मोबाइल के play store में छिपकर बैठी हुई है और आपको उसका पता भी नहीं है, जो कि दोस्तों आपके मोबाइल की रैम भी घेरती है, बैकग्राउंड में जो उसकी फाइल है, जो उसमें जंक बने हुए हैं वो आपके सिस्टम को hang करते हैं और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, एक तरीके से वायरस जो है बन जाती है। ओके, तो सबसे पहले दोस्तों आपको play store में जाकर एक सेटिंग ऐसी करनी है जिससे आपने आज तक जितनी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड किया आप उनको कंप्लीटली रूप से अपने मोबाइल से रिमूव कर दे, क्योंकि दोस्तों उससे क्या होगा, जो वो फाइल थी जो आपके मोबाइल के अंदर छिपकर बैठी थी वो बैकग्राउंड में क्लियर जंक जो है फैला रही थी, ओके जंक फैला रही थी, आप उसको क्या कर, क्या काम करेंगे, क्लियर करेंगे। वो कैसे करेंगे, केवल play store से। आपको क्या काम करना है दोस्तों, आपको जाना है play store के अंदर। play store के अंदर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है अपनी प्रोफाइल वाले ऑप्शन में। जैसे आप प्रोफाइल वाले ऑप्शन में आएंगे, यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम है मैनेज app एंड डिवाइस। आप मैनेज app एंड डिवाइस वाले सेटिंग पर क्लिक जो है कर देंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऊपर की साइड जिसका नाम होगा मैनेज। आप मैनेज पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आप लोग देख रहे हो आपके मोबाइल में जितनी भी app है ये सभी app इंस्टॉल्ड वाले आ चुके हैं, यहाँ पर इंस्टॉल्ड जो है लिखा हुआ है, ये सभी app आपके मोबाइल में है जो कि आप यूज करते हैं।
अब यहाँ पर देखें दोस्तों, आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर यदि आप क्लिक करेंगे इंस्टॉल्ड पर, यहाँ पर आ गया नीचे की साइड नोट इंस्टॉल्ड, यानी कि जो आपने इंस्टॉल्ड भी नहीं की है वो भी आपके मोबाइल में एप्लीकेशन छिपकर बैठी हुई है एज ए जंक। तो आप क्या काम करेंगे दोस्तों, नोट इंस्टॉल्ड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखेंगे आपके सामने एक लंबी लिस्ट आ जाएगी। ये वो app है दोस्तों सारी की सारी जो आप यूज भी नहीं करते और आपने दो चार दिन के लिए यूज किया था, डिलीट जो है कर दिया था। तो आप क्या काम करेंगे, एक एक करके इनको सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि दोस्तों ये मैंने सिलेक्ट की। अब यहाँ पर आप ऊपर के देखेंगे तैंतीस एम बी आ चुका है। मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, ये एम बी अब बढ़ती चली जाएगी। आप लोग ध्यान से देखना ऊपर की साइड, ओके, कितनी फास्ट ये एम बी जो है बढ़ रही है। ओके, तो यहाँ पर आप देख, लोग देख सकते हो मैंने कुछ ही एप्लीकेशन को जो है सिलेक्ट किया है और ऊपर की साइड आप लोग देख सकते हो कितनी सारी एमबी जो है बढ़ चुकी है, तीन सौ तैंतालीस एमबी तक। अभी दोस्तों बहुत लंबी लिस्ट है, ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी। ओके, यानी कि यहाँ से मैं दो जीबी तक जो है फ्री कर दूंगा अपनी रैम को, जिससे मोबाइल जो है हैंगिंग प्रॉब्लम से दूर मेरा होगा। ये केवल पहली सेटिंग है। यहाँ पर आने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, डिलीट पर क्लिक करना है और रिमूव पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रिमूव पर क्लिक करेंगे यहाँ पर जाएगा पंद्रह ऐप्स रिमूव। बाकी अभी बहुत सारी है तो video लंबी ना बने, मैं इनको बाद में कर लूंगा एक एक करके। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में ये वाली सेटिंग कर लेनी है play store के अंदर जाने के बाद। इससे क्या होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया, जितने भी जंक app आपने डाउनलोड करके छोड़ दिया वो जंक बन चुकी है, वो क्लियर हो जाएगी। उसकी वजह से जितनी रैम आपके मोबाइल के घेरे हुआ बैठा है आपका मोबाइल, वो फ्री हो जाएगी, जिससे रैम आपके मोबाइल में मजबूती के साथ काम जो है करेगी। ओके, तो पहली सेटिंग बहुत ही वीआईपी है। अब दूसरी सेटिंग में दोस्तों आपको क्या करना है, वैसे चारों की चारों ही सेटिंग वीआईपी है। दूसरी सेटिंग में दोस्तों आपको क्या करना है, ये भी बहुत ही जरूरी है। ओके, आपको दूसरी सेटिंग के लिए आपको जाना है दोस्तों वापस से अपनी प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अब, जिसका नाम होगा दोस्तों सेटिंग। आप सेटिंग वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे। सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा नेटवर्क प्रीफरेंस। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं दोस्तों, सबसे पहले नंबर की एक सेटिंग निकलती है जिसका नाम है app डाउनलोड प्रीफरेंस। आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों ये आपका बाय डिफॉल्ट टिक होगा ओवर एनी नेटवर्क। आपको क्या करना है, इसको ask me every time done पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होता है ना दोस्तों, मान लीजिए कि आपके मोबाइल में कोई ऑटोमेटिक app डाउनलोड होने जा रही है, गलती से बटन दब गया, तो आपके मोबाइल का सभी डाटा कंज्यूम कर देगी और बैकग्राउंड में वो डाउनलोड होती चली जाएगी, अपडेट होती चली चली जाएगी। उससे क्या होगा दोस्तों, आपका मोबाइल बैकग्राउंड में आपको पता भी नहीं चलेगा कि कहाँ से हैंग हो रहा है। आप सोचेंगे मोबाइल बिल्कुल फ्री है, लेकिन वो काम करता रहेगा, उसकी वजह से बैटरी भी खर्च होती चली जाएगी आपकी। ओके, तो ये सेटिंग बहुत ही जरूरी हो जाती है। अब क्या होगा, जब भी आप कोई एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे आपका मोबाइल आपसे पूछ लेगा कि कौन सा डाटा यूज करना है, वाईफाई का या फिर मोबाइल का। तो आप उसी तरीके से सिलेक्ट कर सकते हो। वाईफाई चला रहे थे उस टाइम पे फ्री का, तो वाईफाई सेलेक्ट कर लेंगे, तो इससे आपको बेनिफिट मिल जाएगा जब आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। ओके, अब दोस्तों आपको थर्ड नंबर पे क्या सेटिंग करनी है जो कि बहुत ज़्यादा वीआईपी हो जाती है दोस्तों। थर्ड नंबर की सेटिंग दोस्तों, इससे आपका इंटरनेट भी बचेगा, आपकी बैटरी भी बचेगी और आपका जो मोबाइल hang karta hai उसमें दोस्तों आपको 50% तक का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। और जब आप गेम प्ले करेंगे ना तब तो वाओ मज़ा ही आ जाएगा आपका, क्योंकि बैकग्राउंड, बैकग्राउंड के जितने भी एप्लीकेशन के प्रोसेस है, जंक्स है, वो सभी रुक जाएंगे। वो कैसे? आपको सेटिंग के लिए यहाँ पर ही एक ऑप्शन मिलेगा ऑटो अपडेट app, इस पर आप क्लिक करेंगे, ये बाय डिफॉल्ट आपके मोबाइल में ओवर एनी नेटवर्क होगा। आप इसको भी सबसे नीचे वाले पर क्लिक कर देंगे, do not auto update app. इससे क्या होगा दोस्तों, जब आपके मोबाइल में कोई भी एप्लीकेशन का कोई अपडेट आता है, मान लीजिए कि आपने कोई गेम डाउनलोड किया हुआ है, उसका कोई अपडेट आया और आप तो पड़े सो रहे हो रात को, तो आपका मोबाइल उसको ऑटोमेटिक अपडेट कर देगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। वहां पर क्या हुआ दोस्तों, डाटा भी खत्म हुआ आपका और बैटरी भी खत्म हुई, और दोस्तों आपका जो है मोबाइल की जो हैंगिंग प्रॉब्लम है, यदि आप उस टाइम पर यूज कर रहे थे अपने मोबाइल को, मान लिया कि दिन में हो रहा है वो ऑटोमेटिक बैकग्राउंड में, तो वो हैंग भी जो है आपका मोबाइल करेगा। तो तीनों चारों तरह की प्रॉब्लम एक साथ ही आएगी सेटिंग से। तो आपको क्या करना है, do not auto update, update पर क्लिक करना है। जैसे ही किसी एप्लीकेशन का अपडेट आएगा आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, आपके हाथ में है आप उसको अपडेट करें या ना करें, बट वो ऑटोमेटिक नहीं होगी। ओके, बहुत सारी एप्लीकेशन रहती है दोस्तों, 40-50 एप्लीकेशन रहती है सभी के मोबाइल में, ज़्यादा ही रहती है, वो बार बार ऑटो अपडेट होगी। यदि एप्लीकेशन वाले क्या करते हैं, डेवलपर हर तीसरे चौथे दिन में अपडेट भेजते रहते हैं, तो वो फालतू के रहते हैं दोस्तों। ओके, तो आप एक महीने में एक बार मैनुअली कर लीजिएगा, ऑटो मत रहने दीजिएगा, ये बहुत ही बेकार सिस्टम है दोस्तों। ओके, तो यहाँ पर दोस्तों थर्ड नंबर पे आपको ये सेटिंग करनी ही करनी है। इसके बाद दोस्तों आपको चार नंबर की सेटिंग करनी है। चार नंबर की सेटिंग में दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऑटो प्ले वीडियो। ये बहुत ही वीआईपी हो जाती है दोस्तों, इसको do not auto auto play कर पर क्लिक रखेंगे। इससे क्या होता है ना दोस्तों, अभी आप सोच रहे होंगे कि यार इससे क्या मतलब। दोस्तों मान लीजिए कि आपने यहाँ पर इस तरीके से अभी play store को ओपन किया, ओके, यहाँ पर ये वीडियो रहती है अभी, ओके, अभी चल नहीं रही, मैंने उसको बंद कर दिया है और आपने play store को इस तरीके से बंद कर दिया, आपने यहाँ से इसको कट नहीं किया। अब ये बैकग्राउंड में चल रहा है ना, अब ये क्या काम करेगा, जितनी भी वीडियो है उसको ऑटोमेटिक लोड कर लेगा, जिससे कि ताकि जब नेक्स्ट टाइम आप play store को ओपन करें वो वीडियो डायरेक्ट चल जाएगी। ओके, जब हम किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं और यहाँ पर देखें जैसे वीडियो आ चुकी है, यहाँ पर ये चल नहीं रही है अभी, ये ऑटोमेटिक चल जाएगी क्योंकि बैकग्राउंड में लोड हो चुकी है पहले से ही। तो इससे कितना नुकसान हुआ, बैटरी का नुकसान हुआ, जो बैकग्राउंड में प्रोसेस कर रहा है आपका मोबाइल उसका नुकसान हुआ, और दोस्तों यहाँ पर आपका इंटरनेट का भी नुकसान जो है हुआ। तो ये चीज़ें समझने वाली है जो आपके यूज में नहीं है, आप उस सेटिंग को जो है कर लीजिएगा। तो ये चार सेटिंग करके देखना आप दोस्तों, रिजल्ट चौंकने वाले मिलेंगे। I hope ये video आपको अच्छी लगी होगी, कुछ सीखने को मिलेगा। इस video को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर करना, वीडियो को लाइक करना, बहुत वीआईपी video है। तो ये था इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।